हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। और ये जो आप वीडियो देख रहे हैं नागपंचमी का था, लेकिन बहुत छोटा था तो मैंने नहीं डाला है, इसको दूसरी वीडियो में मैंने ऐड कर दिया है। यहाँ पर मैं आपको अपना फेस दिखा रही हूँ, मैं किचन में हूँ, काम कर रही हूँ। और यहाँ पर मैं फेस का ग्लो दिखा रही हूँ, जो मैंने डीआईवाई फेशियल किया है उसी का ये ग्लो है। आप यकीन मानिए, आप ज़रूर घर पे करिए उसको। तो यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, खाना मैंने क्या बनाया था वो मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ। मट्ठे के आलू और कचौड़ियाँ और मैंने सिमई बनाई हुई थी। एक साइड मेरा घी गर्म हो रहा था तो घी को मैं गर्म होने देती हूँ और एक साइड रखा है मैंने दूसरे चूल्हे पर कढ़ाई चढ़ा दी है। तो अब मैं जो है कचौड़ियाँ बना लूँगी। सबसे पहले जो नांग बनेंगे तो नांग हस्बैंड ने बाहर बना दिए हैं और घर की चौखट पे बाहर बनते हैं हमारे यहाँ पर। आपके यहाँ कहाँ बनते हैं कमेंट में ज़रूर बताना। तो यहाँ पर मैं कचौड़ियाँ बना लूँगी। बच्चों की पति की फरमाइश पर मैंने कचौड़ियाँ और सिमैयाँ सिमैयाँ आज बनाना बहुत ही ज़रूरी होता है तो मैंने यहाँ पर सिमैयाँ भी बना ली हैं और बहुत ही अच्छी बनी हुई हैं। तो अब मैं कचौड़ियों को गर्मा गर्म निकालूंगी और पहले लगा दूंगी भोग। नांग नांग घी से बनाए जाते हैं तो वो घी से बन गए हैं नांग। और उसके बाद जो है भोग लगाया जाता है तो भोग यहाँ पर हस्बैंड लगा देंगे कचौड़ी और उसका मैंने निकाल दिया था। उसके बाद मैंने पूजा का भी भोग लगा दिया था। उसके बाद क्या था कि मैं ये दूसरे दिन का व्यू व्यू है और हम सभी लोगों ने खा लिया था। उसके बाद ये दो दिन का, दूसरे दिन का व्यू है, सॉरी। तो उस दिन मुझे लगानी थी अपने बालों में मेहंदी, क्योंकि जो थोड़े एक आध जो ग्रे बाल हैं वो जो है ग्रे दिख रहे थे, तो मैंने सोचा चलो मेहंदी लगा लेती हूँ। तो मैं अभी क्या करती हूँ, मैंने रात में मेहंदी को घोल कर रख दिया था, वो मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई। और यहाँ पर ये कैसे घोली है आप मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पर मेहंदी घुल गई थी, मैंने रात में ही घोल दी थी। तो यहाँ पर जब मैं लगाती हूँ तो इस बार मैं ज़्यादा कुछ नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि मैं बहुत ही सिंपल तरीके से लगा रही हूँ। केवल मैंने चाय पत्ती पानी में मेहंदी को रात में घोल दिया था और उसके बाद सुबह मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है और मैंने शहद डाल दिया है थोड़ा सा। शहद से कहते हैं बाल जो है नरिशिंग हो जाते हैं। देखिए आपके हेयर और बाल, हेयर और स्किन के लिए जो शहद होता है बहुत ही अच्छा रहता है। मैंने कौन सी मेहंदी घोली है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। और मैं ग्लव्स ये हैं, ये जो इन्हीं ग्लव्स से मैं लगाने वाली हूँ मेहंदी को। तो क्योंकि हाथ से भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने सोचा हाथ क्यों गंदे करूँ। तो यहाँ पर मैं अब आ गई हूँ इधर मिरर के सामने, तो मैं सेल्फ लगा रही हूँ। तो मैं कैसे लगाऊंगी वो मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे रही हूँ। वैसे लगा तो देखो सभी लोग लगा लेते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मुझे अपने हाथ से अच्छे से मेहंदी लगाना मैं नहीं लगा पाती हूँ एक्चुअली। मैं थोड़ा अच्छे से पूरे बालों में अच्छे से नहीं हो पाती है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नारियल तेल भी डाल लिया है, क्योंकि ना आपकी जो बाल हैं बहुत बहुत ज़्यादा रूखे ना हो, उसके लिए आप थोड़ा सा ऑयल ज़रूर डाला करिए। मैं तो देखो हमेशा डालती हूँ।
तो इस तरीके से मैं तेल को डाल लूँगी। थोड़ा सा तेल डालने से आपके बाल जो है बहुत ही बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं धुलने के बाद और जो ड्राइनेस आती है बालों में वो भी नहीं आती है तेल डालने से। तो यहाँ पर मैं बालों में लगा लूँगी अच्छे से और मैं ब्रश से थोड़ा ट्राई कर रही हूँ और देखिए ब्रश तो अच्छा काम कर रहा है लेकिन मैं खुद से लगा नहीं पा रही हूँ। तो यहाँ पर लाख कोशिश के बाद भी मैंने पूरी लगा ली है और अच्छे से लग गई है पूरे बालों पर। और उसके बाद क्या है, इसमें ये जो ब्रश मैंने लिया था उसमें साथ में एक कंघी और निकली है, उसमें मतलब पार्टीशन करके आप लगा सकते हो। तो मुझे बड़ा उलझन हो रही थी इससे करने में, तो मैंने सोचा चलो जैसे तैसे मेहंदी को कंप्लीट करते हैं, उसके बाद लगते हैं और कामों में। तो यहाँ पर मैं बस बालों में लगा रही हूँ अच्छे से और बस जैसे तैसे लग जाएगी पूरी। और उसके बाद क्या है, देखिए अगर पार्लर पे आप जाओगे लगाने, मैं भी लगवा लेती हूँ जब मुझे टाइम नहीं होता है, तो पार्लर का चार्ज जो है बहुत ही ज़्यादा पड़ जाता है। और ये पैकेट केवल आपका आता है ढाई सौ, अंडर ढाई सौ में ये पैकेट आ जाता है, तो आप आसानी से इसको लगा सकते हैं। और ये एलिव गुडनेस का है हिना पाउडर, बहुत ही अच्छा है। मैं इसके दो पैकेट लगा चुकी हूँ ऑलरेडी। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इस मेहंदी को, अगर आप ग्रीन मेहंदी लगाते हैं तो आप लगा सकते हैं। फाइनली मैंने बहुत ही कोशिश के बाद ये देखिए मेहंदी लगा ली है। उसके बाद सावर कैप जो मेरे थे वो मुझे दोबारा से मंगाने हैं। आ, क्या था कि वो मतलब फट गए हैं। तो अब क्या है, मैं यहाँ पर पन्नी को ही लगा ले रही हूँ, क्योंकि कहा जाता है देखो पहले तो मेहंदी को सुखा लेते हैं, लेकिन अब क्या है मेहंदी को सुखाने से आपके जो बाल हैं वो बहुत ही ज़्यादा डैमेज होते हैं। मैंने ये खुद देखा है। तो आपको क्या है उसका मॉइस्चर है उसी में लॉक रहे, तो इस वजह से आपको ऊपर से पन्नी को लगा लेना है अच्छे से। मेरी पन्नी थोड़ी सी छोटी लग रही थी मुझे, लेकिन कुछ नहीं, मैंने लगा ली है। और उसके बाद जो है इसको रखना है दो ढाई या तीन घंटे तक कम से कम रखना है। तो मैंने सोचा चलो मैं और काम निपटा लेती हूँ। तो मैंने देखिए अभी हाउस हेल्पर नहीं लगाई है। देखिए रोज़ प्लानिंग होती है हाउस हेल्पर लगाने की, लेकिन मैं ही मना कर देती हूँ, क्योंकि हाउस हेल्पर का काम अलग हो जाता है उसका करना, और ख़ुद से जो काम करते हैं उसका करने का तरीका थोड़ा अलग हो जाता है। तो मैंने सोचा अभी मैं नहीं लगाती हूँ। देखिए जितने भी हाथ पैर चलाओ, क्योंकि बहुत दिनों से मुझे हेल्थ इशू हो रखे हैं, लेकिन मैं सोचती हूँ कि जितने हाथ पैर अगर चलते हैं तो थोड़ा बहुत चलाना ही चाहिए, क्योंकि जितने जल्दी आप बंद कर दोगे हाथ पैर चलाना तो आपके हाथ पैर और ज़्यादा बंद जाएँगे। तो जब से मैं न्यू घर में आई हूँ, थोड़ा देखिए काम तो बढ़ गया है और हाउस हेल्पर लगा लेनी चाहिए, लेकिन मैं अभी नहीं लगा रही हूँ। बच्चे हस्बैंड सभी कहते हैं, लेकिन मैं सोचती हूँ कि जब तक मैं खुद कर ले रही हूँ तब तक मैं नहीं लगाती हूँ। चलिए जी, झाड़ू मेरी हो गई थी सभी में और पोछा वगैरह थर्सडे था तो मैंने शायद पोछा नहीं लगाया, मैं थर्सडे को पोछा नहीं लगाती हूँ, बहुत दिनों से मैं नहीं लगाती हूँ। आज मुझे बीस साल हो गए हैं मैं थर्सडे को पोछा नहीं लगाती हूँ। तो यहाँ पर क्या था, मैं आ गई थी अपने रूम में, ठीक है। तो मैं यहाँ पर मैंने सोचा कि चलो आज कबर्ड जो है अपनी मैं साफ़ कर लेती हूँ वैक्यूम क्लीनर से, लेकिन मैंने सोचा कि अगर मैं ज़्यादा देर तक इस काम में लगी रहूँगी तो मेरे जो बाल है वो डैमेज हो जाएंगे। तो मैंने पहले तो शुरू करना चाहा, सारे कपड़े वगैरह मैंने बाहर निकाले, फिर मैंने वापस उसी में रख दिए हैं। आगे आप देखिए वीडियो में। तो मैंने साइड पे जो धूल मिट्टी थी वो मुझे डेली दिखती थी खोलने पर, तो मैंने सोचा इसको जो है साफ़ कर देती हूँ। और मैं दिखाऊँ आपको कि मेरी जो गाउन थी उसमें ये वैक्यूम जो है टच हो जाता था, तो ये अपनी तरफ खींचता था उसको। तो ये भी जो है आपको ध्यान रखना है, वैक्यूम वगैरह आप चलाएं तो थोड़ा स्किन फिट कपड़े पहने तभी चलाएं, क्योंकि ये जो ढीले कपड़े अगर पहन के आप चलाएंगे तो मेरे साथ ये दो तीन बार हुआ है, आप इस वीडियो में देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर वैक्यूम जो है साइड पे जो गंदगी थी उस पे जो है मैंने वैक्यूम लगा आ, लगा दिया है। तो सारी जो धूल मिट्टी है एकदम से ये वैक्यूम खींच लेता है। तो मैंने वैक्यूम से सारी जो किनारे की गंदगी थी वो मैंने सारी हटा दी है। और उसके बाद क्या था, उसके बाद फ़र्श पे भी मुझे थोड़ा बहुत गंदगी दिख रहा था, क्योंकि हेयर हेयर वगैरह होते हैं ना तो थोड़ा दिख रहे थे, तो मैंने उनको भी जो है वैक्यूम कर दिया है। और उसके बाद मैंने सोचा कि कबर्ड को साफ़ कर लेती हूँ। फिर मैंने सोचा देखिए ढाई तीन घंटे यूं ही बीत जाते हैं, फिर ज़्यादा देर अगर मेहंदी लगाएंगे तो ज़्यादा देर अगर अपने सिर में मेहंदी लगाएंगे तो उससे भी आपके बाल बहुत ही ज़्यादा डैमेज होंगे। तो देखिए मैंने क्या किया, पहले मैंने सोचा कि चलो मैं सफाई कर लेती हूँ, तो मैंने सारे कपड़े यहाँ पर निकाल लिए थे, आप देख रहे हैं ना। फिर मैंने सोचा कि नहीं आज नहीं करती हूँ, क्योंकि देखिए काम करने पे थोड़ा आ, काम फैल जाता है। और ये है न्यू सूट का कपड़ा, मैं जल्द ही सिलवाने वाली हूँ और ये गिफ्ट किया था, तो दीदी ने मेरी गिफ्ट किया था, तो बेटी को किया था, तो बेटी एक्चुअली नहीं सिलवा रही है, तो वो बोल रही है मम्मा आप ही सिलवा लीजिए। तो अभी मैं देखिए इतना काम वाम हो जाता है और बरसात का सीज़न चल रहा है, तो मैं अभी बाहर जा नहीं पा रही हूँ, तो काम भी जो है नहीं हो पा रहे हैं। बहुत सारे काम हैं, रक्षाबंधन की साड़ी मुझे कंप्लीट करानी थी, फिर मैंने प्लान चेंज कर दिया। ये आप ग्रीन सूट देख रहे हैं तो वही मैं पहन लूँगी क्योंकि मैं साड़ी कंप्लीट नहीं करा पाई हूँ। तो मैंने सोचा कोई नहीं, चलिए अब देखिए मैं ये सोच रही हूँ कि मैं काम करूँ कि नहीं करूँ, क्योंकि बहुत काम बढ़ जाएगा। तो मैंने वापस से सारे कपड़े उठा के रख दिए हैं, क्योंकि देखिए काम थोड़ा बढ़ जाता है और आज मुझे ये रिस्क नहीं लेना है, क्योंकि अगर मैं एक्स्ट्रा काम कुछ भी करूँगी तो ये बाल जो हैं डैमेज हो जाएंगे मेरे। तो मैंने सोचा चलिए छोड़ते हैं। उसके बाद जो हस्बैंड की साइड पे जो किनारी पे धूल मिट्टी थी, एक साइड हस्बैंड का मैंने कवर्ड बना दिया है और एक साइड अपना है। तो अभी बहुत ज़्यादा मैसी है, देखिए बहुत ज़्यादा साफ़ तो नहीं है। तो यहाँ पर जो साइड पे जो गंदगी थी वो सारी मैंने हटा दी है। और उसके बाद मैंने प्लान चेंज कर दिया है कि आज मुझे एक्स्ट्रा काम कुछ नहीं करना है, क्योंकि मैं करूँगी तो देर हो जाएगी बाल वॉश करने में, तो मेरे लिए बहुत ही रिस्की रहेगा ये। तो मैंने सोचा कि चलिए, और यहाँ पर बेड पे भी थी थोड़ी बहुत धूल मिट्टी, तो वो भी मैंने वैक्यूम कर दी है। और यहाँ पर अब मैं क्या करूँगी, देखिए अभी मुझे ज़्यादा टाइम तो नहीं हुआ है मेहंदी लगाए, तो मैं अब अपना एक और एक्स्ट्रा काम ढूंढ लूँगी। तो यहाँ पर मुझे अभी ढाई तीन घंटे तक लगानी है, तो अब कुछ नहीं, मैं खा लेती हूँ कुछ, क्योंकि अभी कुछ मैंने खाया नहीं था। तो मैं यहाँ पर स्प्राउट जो है बच्चा खाता है तो वही रखे हुए थे, और बेटी ने कुछ खा लिया था तो उसका भी मन नहीं था, और पापा उसके बाहर गए थे, और भैया भी एक्चुअली बाहर गया था। तो मैंने सोचा चलो स्प्राउट खा लेते हैं, फिर लगते हैं काम में। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर स्प्राउट भी खा, हाँ स्प्राउट तो मैं पहले खा चुकी थी, उसके बाद ये बेटी बना लाई थी मैगी, तो मैंने यहाँ पर खाई है मैगी। उसके बाद मैं यहाँ पर थोड़ी देर लगा ली हूँ, खतरों के खिलाड़ी लगा रही हूँ, उसी को देखूँगी, इंजॉय करूँगी। और तब तक मैं कपड़े प्रेस करने को रखे हुए हैं, तो मैंने सोचा कि कपड़ों को प्रेस कर लेती हूँ। तो बस थोड़ा बहुत टाइम मैं कपड़ों में निकालूंगी, उसके बाद टाइम हो जाएगा तो मैं हेयर को वॉश कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं खतरों के खिलाड़ी देख रही हूँ, जियो सिनेमा लगा है तो मतलब दिखा हुआ एपिसोड आ जाता है तो मैं उसी को देख लेती हूँ। तो यहाँ पर बस उसी को मैं देख रही हूँ और बस उसके बाद खा लूँगी। और चाय भी है तो कॉफ़ी और चाय का आज एंजॉय ले रहे हैं। और यही मैगी कॉफ़ी वो सॉरी मैगी और चाय का, तो यही अगर मैगी आप पहाड़ों में खाते हैं तो बहुत ही अलग इन मतलब आपका वो होता है एक्सपीरियंस, बहुत ही अच्छी लगती है। घर पे भी अच्छी लगती है, लेकिन पहाड़ों में अगर आप खाते हैं ना, ठंडी ठंडी हवा चलती है तो उसका कुछ आनंद अलग ही हो जाता है। मैं तो जब जाती हूँ कैंची धाम तो ज़रूर से मैगी खाती हूँ, क्योंकि रास्ते में मैगी मिलती है। तो मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, मैगी खाती जा रही हूँ और उसके बाद ये खतरों के खिलाड़ी चल रहा है, आप लोग भी देखते होंगे।
तो यहाँ पर वही मैं देख रही हूँ, उसके बाद में लग जाऊँगी कपड़ों के कामों में, क्योंकि कपड़े भी बहुत सारे रखे हुए हैं तो कपड़े भी प्रेस कर लेंगे। और उतनी देर में मेरा टाइम हो जाएगा सिर हेयर वॉश करने का तो बस हेयर को वॉश कर देंगे। और इसी वजह से मैंने सोचा आज प्रेस का काम निपटा लेते हैं, इसी वजह से मैंने कवर्ड का काम आज नहीं फैलाया है। तो क्योंकि देखिए दोनों काम करने मुझे ही है तो उससे क्या है कि दिक्कत हो जाएगी। अब मेरी मैगी हो गई थी, अब मैं ले आई थी अपनी टेबल। ये देखिए मैंने टेबल लोकल मार्केट से ली हुई है प्रेस की। तो इससे क्या है, आप बड़ी आसानी से प्रेस खड़े होके कर सकते हैं। जो भी बैठ के नहीं कर पाते हैं वो इस मेज़ को ज़रूर ख़रीदें। तो मैंने ये टेबल ली है, बहुत ही देखिए यूजफुल है, इसलिए मैंने झट से इसको मंगाया है। हस्बैंड बोल भी रहे थे कि ऐस कहाँ रखेंगे, क्या होगा, मैंने कहा मैं रख लूँगी उसको, बस आप मंगा लो, मंगा दो। तो यहाँ पर देखिए बड़े अच्छे से मैं प्रेस को कर लेती हूँ और निपटा लेती हूँ और उसके बाद हो जाएगा हेयर वॉश करने का टाइम। तो बस धीरे धीरे से सारे कपड़े मैंने प्रेस किए हैं और यहाँ पर खतरों के खिलाड़ी भी चल रहा है तो वो मैं देखती जा रही हूँ। तो इस तरीके से देखिए, वैसे भी आजकल कोई काम रहा नहीं है ज़्यादा मतलब पहले बहुत ज़्यादा मतलब वैसा काम होता था बर्डन वाला कि अरे ये करना है, वो करना है, बहुत ज़्यादा तो आप काम रहे नहीं है। देखो बहुत ही इजी हो गए हैं काम करना। तो कभी हेल्थ इशू रहता है तो थोड़ी ऊपर नीचे हेल्थ होती है तो थोड़ी दिक्कत हो जाती है। अदरवाइज़ मैं सब धीरे धीरे निपटा लेती हूँ अपना काम और अपने खुद से काम करने का जो मज़ा है वो हाउस हेल्पर लगाने से नहीं है। लेकिन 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 अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, जैसे उठा नहीं जा रहा है, कोई दिक्कत है, तो बच्चे क्या ही कर पाएँगे इतना काम, तो हाउस हेल्पर की ज़रूरत रहती है। देखो मैं कुछ दिन बाद जो है बाहर जाने वाली हूँ, तो मैं सोच रही हूँ कि हाउस हेल्पर लगा ले रही हूँ, तो देखती हूँ एक महीने लगाने लगाती हूँ क्या मतलब आराम तो देखो रहता है हाउस हेल्पर लगाने से, ऐसा नहीं है, लेकिन बस यही है कि कभी लेट आएंगी, पानी बरसने पे नहीं आएंगी तो थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो कुछ नहीं, इस इस टाइम तो मैंने प्रेस वाला जो लड़का है उसको भी कपड़े नहीं दिए हुए हैं, बस खुद ही से ही प्रेस कर रही हूँ क्योंकि ये टेबल आ गई है तो बड़ा इजी हो गया है मुझे। उसके बाद कुछ नहीं था, मैंने हेयर वॉश कर लिया है और वो देखिए आप प्रेस के कपड़े सारे प्रेस हो गए हैं। और उसके बाद डैमेज हो जाते हैं हेयर, इस वजह से मैंने चटपट से हेयर को वॉश किया है और उसके बाद चेहरे में मॉइस्चराइज़र लगा लिया है। और आप, मैंने शुरू में ही आपको बताया है मेरे चेहरे का ग्लो जो है वो क्यों है, मैंने डीआईवाई फेशियल किया है। आप लोग घर पर उसको ज़रूर से अप्लाई करिए, ब्लीच और फेशियल, यकीन मानिए बहुत ही अच्छा रिजल्ट है उसका। तो मैं आपको दिखा रही हूँ। उसके बाद ये दूसरे दिन का व्यू है जब मैंने तेल लगाने, हाँ जी मैंने तेल भी लगा लिया है, बाल सूख गए थे थोड़े थोड़े तो मैंने यहाँ पर तेल भी लगा लिया है।
अपने सिर में अच्छे से ऑयलिंग कर लीजिएगा। और उसके बाद क्या है कि फिर सुबह मैंने हेयर वॉश किया था। एक दिन में आप देखिए, आप देख रहे हैं ना रेडिश हेयर, तो ये मेहंदी का ही कमाल है, बड़े ही प्यारे लग रहे हैं। और उसके बाद मैं सुबह जो है हेयर वॉश कर लूँगी। ये देखिए, सुबह मैंने ये आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने ऑयलिंग कर ली है, थोड़े बाल सूख गए, उसके बाद मैंने ऑयलिंग कर ली है बालों में। और बड़े अच्छे से भर भर के आपको तेल लगाना है ताकि आपके बाल जो हैं फ्रीजी ना रहें और डैमेज ना हो, तो आपको भर भर के तेल लगाना है। बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहता है ये, अगर आप मेहंदी लगाते हैं, कोई सी भी लगाएं। मैं तो देखो यहाँ पर हर्बल लगा रही हूँ, अगर आप ब्लैक मेहंदी लगाएं तब भी आपको यही करना है। और उसके बाद क्या था, हाँ जी, उसके बाद बनी थी, हम माँ बेटी ही घर पर थे, तो पहले मैगी बनी थी, उसके बाद बनी थी खिचड़ी और वहाँ उसी का हम इंजॉय कर रहे हैं। उसको खिचड़ी बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो वो जब उसको मतलब टाइम मिलता है तो वो खिचड़ी ही सजेस्ट करती है बनाने के लिए। तो मैंने कहा तुम्हें जो पसंद हो वो बना लो। तो यहाँ पर मैं खिचड़ी खा रही हूँ। और इस ब्लॉग में यहीं तक है। उसके बाद सुबह मिल रही हूँ आपसे, जब मैंने हेयर वॉश कर लिया है दोबारा से। और ये हुआ मेरा आज का ब्लॉग। इस ब्लॉग को हम यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए okay, bye bye, take care. आप मेरी वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं इस कमेंट में ज़रूर मुझे बताना। और ये देखिए काफ़ी अच्छा कलर भी आया है मेहंदी से। चलिए जी, मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।